Friends, future ki success पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम राष्ट्रीय प्रतीकों से संबंधित टॉप थर्टी जीके के ऐसे क्वेश्चन जो परीक्षा में सौ प्रतिशत रिपीट होते हैं लेकर आए हैं। इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना, आप कितने क्वेश्चनों का आंसर सही कर पाते हैं। फ्रेंड्स, आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में बताएं। भारतीय राष्ट्रीय गीत गायन की अवधि है। राष्ट्रीय गीत गायन की अवधि है पैंसठ सेकंड। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस ग्रंथ से संकलित है? आनंद मठ से संकलित है। भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? वंदे मातरम है भारत का राष्ट्रीय गीत, वंदे मातरम। भारत का राष्ट्रगान है जनगण मन। भारत का राष्ट्रगान किसने लिखा? रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा राष्ट्रीय गान। भारत का राष्ट्रीय गान गाने की अवधि है बावन सेकंड। भारत में राष्ट्रगान प्रथम बार कब गाया गया? सत्ताईस दिसंबर 1911 को गाया गया राष्ट्रीय गान प्रथम बार। भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को पहली बार कब गाया गया? अठारह सौ छियानवे में गाया गया।
राष्ट्रगान को सर्वप्रथम किसने स्वरबद्ध किया? यदुलाल भट्टाचार्य ने। हमारे राष्ट्रीय ध्वज के बीच धर्म चक्र में कितनी तिलियां हैं? चौबीस तिलियां हैं। हमारे राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में स्थित है धर्म चक्र की चौबीस तिलियां किसको दर्शाती हैं? चौबीस गुणों को दर्शाती हैं। चौबीस गुणों को। भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात है तीन अनुपात दो। लंबाई है तीन और चौड़ाई है दो। सत्यमेव जयते राष्ट्रीय प्रतीक में कहाँ अंकित होता है? सबसे नीचे। सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिया गया है? मुंडको उपनिषद से। भारत के राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में बने धर्मचक्र का रंग कैसा है? ये रंग आएगा, ये रंग कैसा है? धर्मचक्र का रंग है गहरा नीला। स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने बनाया था? किसने बनाया था? स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन बनाया था पिंगली वेंकैया ने। राष्ट्रीय गान जनगण मन सर्वप्रथम कब और कहाँ गाया गया था?
1911 में कोलकाता अधिवेशन में। भारत के राष्ट्रीय गान जनगण मन को संपूर्ण रूप में गाने में, या भाई गाने में आएगा भाई, कितना समय लगता है? बावन सेकंड का समय लगता है। भारत पंचांग का प्रथम माह कौन सा है? चैत्र। भारतीय पंचांग का अंतिम माह कौन सा है? माह। तिरंगा को राष्ट्रीय ध्वज के रूप में किस अधिवेशन में अपनाया गया था? लाहौर अधिवेशन में। किस स्मारक पर वर्ष भर राष्ट्र ध्वज फहराने की व्यवस्था की गई है? राष्ट्रपति भवन पर। हमारे राष्ट्रीय ध्वज में कितने रंग हैं? तीन रंग हैं। हमारे राष्ट्रीय ध्वज का हरा रंग किसका प्रतीक है? हरा रंग प्रतीक है समृद्धि का। राष्ट्रीय ध्वज में सफेद रंग किसका प्रतीक है? शांति का प्रतीक है। राष्ट्रीय ध्वज में केसरिया रंग किसका प्रतीक है? साहस और बलिदान का प्रतीक है केसरिया रंग।
राष्ट्रीय प्रतीक में सिंहों की संख्या कितनी है? सिंहों की संख्या है चार। सिंह दिखाई देते हैं देखने पर तीन। राष्ट्रीय प्रतीक को आधिकारिक रूप से कब अपनाया गया था? 26 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें अपने फ्रेंड्स में। अगर चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना। भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? कमल। राष्ट्रीय पंचांग किस संवत पर आधारित है? शक संवत पर आधारित है। शक संवत पर आधारित है राष्ट्रीय पंचांग।